नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल लिशिंग एरकलब में आज हम आपके लिए लेकर आये हैं CSSD की इकाई पांचवी जिसका नाम है मानो शरीर की संरचना और कारिय औरिंटेशन आफ औरिंटेशन to structure and function of the human body Human body के बारे में जानना इसलिए जरूरी है क्योंकि CSSD department होता है वो एक hospital का main department होता है उसके बारे में हमें पता होना चीह है कि मानो शरीर की संरचना किस तरीके से और वो किस तरीके से कारे करता है तो देखते हैं हमारा कार्य सुची, पहला हम देखेंगे परीचे जो हम स्लाइड नमर आट पर देखेंगे, दूसरा हम मानव शरी की संरचना और कार्य देखेंगे जो हम स्लाइड नमर नो पर देखेंगे, तीसरा मानव शरी को पदानुकरम जो हम स्लाइड नमर दस पर साथवा मानोशरीर प्रणाली जो हम स्लाइड नंबर 14 पर देखेंगे आठवा मानोशरीर की संरचना जो हम स्लाइड नंबर 15 से 16 पर देखेंगे नववा सीर और गर्दन जो हम स्लाइड नंबर 17 से 18 पर देखेंगे दसवा थौरेक्स जो हम स्लाइड नंबर 19 पर देखेंगे ग्यारा पेट जो हम स्लाइड नमर 20 से 21 पर देखेंगे बारा उपरी और निचले अंग जो हम स्लाइड नमर 22 पर देखेंगे तैरा माना शरीर के पिछे के अंग जो हम स्लाइड नमर 23 पर देखेंगे शोला पाचन तंत्र जो वम स्लाइड नमा 26 पर देखिंगे, सत्रा शोसन तंत्र जो हम स्लाइड नमा 28 सब गुंतिस पर देखिंगे, 38 मूत्र प्रणाली जो हम to universal पर देखेंगे 19 5 तंथर जो हम to universal तेंटीस पर देखेंगे 20 महिला प्रजिननत अंतर जो हम się युद न्हुर में 34 पर कि देखेंगे 25 तंद्री गांत्र जो हम स्लाइड नमर 41 से 43 पर देखेंगे 26 ज्यानेद्री वां पैंतालीस से 50 पर देखेंगे 27 पर हम देखेंगे उत्तकों में व्यवस्तित किया जाता है और उत्तक अंगों का निर्मान करते हैं अंगों का कंगाल और पेशी प्रणालियों जैसे अंग प्रणालियों में व्यवस्तित किया जाता है कई लोगों ने मानशरीर की तुलना में एक मशीन से की है कुछ सामाने मशीनों के बारे में सोचे जैसे की ड्रिल और वोशिंग मशीन प्रतेक मशीन में कई भाग होते हैं और प्रतेक भाग एक विशिस्ट कारे करता है फिर भी सभी भागों एक समगर कारे करने के लिए मिलकर काम करते हैं इन सभी तरीकों से मानव शरीर एक मशीन की तरह आई वास्तों में ये प्रथवी पर सबसे शांदार मशीन हो सकती है मानव मशीन विभीन इस तरों पर वीवस्तित होती है कोशिगा से शुरू होकर पूरे जीवन के साथ समाथ होती है संगठन के प्रतेक अच्छ इस तर पर जटीलता कि एक बड़ी डिग्री होती है जो हुमन बोडी होती है वो सेल से स्मॉलेस्ट यूनिट हम जो हमारे बोडी के अंदर होती है सेल सबसे smallest unit होती है सेल मिल कर टीशू बनाती है टीशू मिल कर हमारे बोडी के अंदर organs का formation करते हैं और जो हमारी बोडी है वो एक machine की तरह work करती है और इसमें बहुत सारे parts होते हें जो include होकर हमारे body को maintain करते हैं मानव शरी की रचना और कारिय वेश्क मानम इस्त्री तथा पुरुष के शरीर की सनरचना को हम मौर्फोलोजी के नाम से जानते हैं और वैज्ञानिक उसी के बेशिस पर उसका अद्यान करते हैं मानम शरीर रचना विज्ञान या मानम शारेरिकी के अंतरगत किया जाता है मानो शरीर कई तंत्रों से बना होता है तंत्र कई अंगों से मिलकर बने होते हैं और अंग भिन भिन प्रकार से उत्तकों से बने होते हैं उत्तक कोशिकाओं से बने होते हैं जिसे सेल टिशू का फॉर्मेशन कर रही है टिशू, ओर्गन्स का फॉर्मेशन कर रहे हैं और ओर्गन्स का एक सिस्टम का फॉर्मेशन कर रहे हैं मानों का शरीर तंत्रिकाओं पर खड़ा है विभिन प्रकार के उत्तकों से मिलकर रंगों का निर्मान हुआ है शरीर तंतर में मुखय चार अवेवे है मस्तिक्स, और हमस्तिक्स, प्रमस्तिक्स, मेरुदंड और तंत्र का फुणज इसके अलावा कई और तंतर हैं जिसे 6 तंतर, 5 तंतर, गयानन ऊन्ध्य तंतर और 5 तंतर आदी मानव शरीर का पदानू करम तो क्या होता है से जो यूमन बोडी यह वो फिसके थुरू बनती एक ओवा और एक स्पम के फ्यूजन से जो इंप्लांटेशन होता है उसके रिजल्ट में जो लियक्शन होती है ओवा और इस पाम गेमेट्स मिलकर फ्यूजन करते हैं, फ्यूज होने के बाद में उसका जो रिजल्ट आता है, उस रिजल्ट के लूप में हम जानते हैं कि एक मानौ का या एक भूर्ण का निर्मान होता है, जिसी के बेस पे आगे बढ़कर एक यूमन बोडी बनती है और एक मानौ की पूरी शरीर का निर्मान होता है खोशी का विभाजन जिसे ब्रून बढ़ता है विबिन संड़ेशना उत्मक और कारयात्मक विशेश्ट शग्यता वाली कोशी का विक्षित होती है सभी सामान अनुवंचिक मेकप के साथ यम युगमनज के रूप में व्यक्तिकत कोशींगा एतनी छोटी होती है कि समाने उन्हें हम नंग न आँखों से नहीं देख सकते हैं हालांकि उन्हें तब देखा जा सकता है जब उत्तक के पतले स्लाइस का प्रयोग में डाग दिया जाये मलिक जो तीशु हूंगे उनको हम Getting Small छेज्ट में Small patch में the channel desapare chill the देखेंगे तब हमें सेल्स दिखेंगी हालांकि उन्हें तब देख सकते हैं एक माइक्रोइस्कोप को उप्योग करके आवर्दी किया जाता है एक कोशिगा में प्लाज्मा जिल्ली होती है जिसमें साइटो सोल नमक पानी के तरल पधार्त के निलंबित की आई अर्गन्स होत होते हैं इन में शामिल है नाभीक माइटोकॉंड्रिया राइबोसोंस प्लास्मोडियम एंडोप्लास्मिक रेटीगूलम गोल्जी उपकरन लाइजोसॉम और साइटोस्कलेटन यह क्या होते हैं सेल के अंदर के पार्ट्स होते हैं या भाग होते हैं कोशिका सामगरी राइबोसोंस नुकलियूस है यह सारे इससेल के पार्ट्स हैं इस सेल के अंदर सबकुछ होते हैं और जो माइट्रोपॉंड्रिया होता है वो सेल को एनर्जी प्रवाइड करता है कोशिका मानो मशीन के सबसे बुनियादी हिस्टा कोशिका के है जब तक उसेतन व्यक्ति व्यस्कता तक पहुंचता है तब तक उनमें से एक अद्बूत 100 ट्रिलियन कोशिका है मानो शरीर में सनरचना और कारी की मुह लिकाईया है क्योंकि वे सबी जीवित जीवों में है प्रतिक कोशिका बुनियादी जीवन प्रतिक्रियाओं को अंजाम देती है और जो शरीर को जीवित रहने की अनुमती देती है हमारी बॉड़ी के अंदर 100 ट्रिलियन से भी जादा कोशिका होती है और हमारे बॉड़ी के अंदर जो सेल होता है उसके अंदर माइट्रोफॉंडिया होता जो सेल को एनरजी प्रवाइड करता है उसी बेसिस पे हमारी बोडी में भी एनरजी का लेवल बना रहता है कई मानों कोशिगा की रूप में और कारे विशिष होती है प्रते प्रकार की कोशिगा एक विशिष भूमे का निबाती है उदारण के लिए तंत्री का कोशिगा में लंबे अनुमान होते हैं जो उन्हें विद्व यूक्त संदेशों को अन्य गोशिगाओं तक ले जाने में मदद करते हैं मासपीशन की गोशिगाओं में कई मायट्रोपॉंड्रिया होते हैं जो शरीर को इस्थाना अंतित करने के लिए आउश्य गुर्जा प्रदान करते हैं फिर हम देखते हैं मानुशरीर प्रणाली मानुशरीर प्रणाली के अंदर मनुशय अन्य प्रणियों की तुल्णा में जटिल चारी रचना और जीवन पदती के साथ एक जटिल प्रणी है मानो शरीर में शरीर की कामकाज को सुचारू रूप से करने के और ये सुनिशित करने के लिए की है हमें अपने जीवन में स्वस्थ रहे है में अंग प्राणाली शामिल होती है हमारे शरीर में विशिष्ट कारियों को करने के लिए विशिष्ट जेवित प्राणाली है मानो और उमन बोडी के अंदर कौन कौन से पार्टिकल्स इंक्लूड किये गए हैं जो ऑक्सीजन है हाइड्रोजन कारबन डाई और नाइट्रोजन सोचने से पेले हम सभी ऑक्सीजन हाइड्रोजन और नाइट्रोजन परमानों से दूर जाना चाहेंगे याद अक्सीजन और से परसें और यूमन बोडी के अंदर क्या होता है वाटर होता है माना शरीर की संरचना और विभिन अंगों के बीच एक के समंध में शरीर की रचना विग्यान कहा जाता है इसे मोटे तोरब तीन शेत्रों में बाटा गया है सीर और गर्दन छाती और पेट उपरी और के साथ या सांस की नली के रूप में अंगों का शामिल होना है हमारे शरीर के मध्ये बाग में छाती ये दिल और फेफडों के करीब होता है इसके अलावा पेट और पेट के जो अंग है वो क्या है जिग्र अगनाशे आते गुर्दे और पजना अंग भी शामिल है फिर पाकार और शरीर की संरचना विशेश उत्तकों से बने हैं जिने हड्डियां और मासपेशों का आ जाता है इसकी मदद से ही शरीर की संरचना त्यार होती है हड्डियां और मासपेशों की वज़े से सभी अंग आपस में अपने अपनी स्थान को बनाए रखते हैं माने शरी बारी चोटों से बचाने के लिए वो पंसली नामक पिंजरी के साथ घीरा होता है सीर और गर्दन, मानो शरीर में सीर के हिस्से में मस्तिश्क आँखो, कान, नाखो और मुँ शामिल है, इन अंगों में से प्रतेक का अपना-पना विशिश्च कारिय है जैसे कि हमारा कान का काम है सुनना, नाका काम है सुनना, आखो का काम है देखना सीर का भारी हिस्सा बहद ही कटोर होता है ये एक प्रगार की हड़ी तथा जिसे खोपड़ी या कपाल भी कहा जाता है खोपड़ी शरी के मस्तिश को भारी चोटों से बचाती है जो हमारे कोपड़ी होती ही वो ब्रेन को प्रोटेक करके रखती है जिसे हम इसकल बोलते हैं शरीर के सभी अंगों की गतिवीधिया मस्तिस द्वारा दियनतित की जाती है जैसे कि श्वसन पाचन धड़कन रखत संचरान आदी शरीर के इन विगतिवीधियों को मुख्य रूप से सम्वेधि संचालन और विशेश इंद्रियों के तोर पर जाना जाता है सम्वेधि कारियों में इस पर से दर्द का एसास होना जबकि शरी के संचालन को उनियमित रूप से काड़ने के लिए हाथ पेरों और मास पेशों का हिलना ढूलना भी इंक्लूड किया गया है विश्वे सिंद्री और समन्दित कारियों में देखना सुनना समवाद और गंध महसूस करना शामिल किया गया है दिमाग की नसे शरीर के विभिन अंगों से जुड़ी रहती है जो अक्सार हमारे ब्रेन तक मेसिज को ट्रांसवर करती है फिर आते हम हमारे थोरक्स पे थोरक्स के अर्दर क्या इंक्लूड किया गया गर्दन शैत्र का विस्तार चाती या वक्स होता है चाती पसली नमा के एक घटी का फ्रेम बना के देती है जो हमारी चाती उस पे बोनी स्ट्रेक्चर जो होता है वो एक फ्रेम बना कर हमें देता है जिमें हम रिप्स कहते हैं रिफ्स दोनों फेफडों के करीब होती है और वो सांस लेने में हमारी मदद भी करती है दिल जादा तर मानो शरीर के बाईं और मुझूद रहता है या दोनों फेफडों के बीच में रहता है दिल मास पीशों से बना होता है और यही पूरे शरीर को रखत को पंप करता है जो जो हमारी धुमनिया होती है वो शरीर तक ब्लड को ले के जाती है और जो हमारी शीरा होती है वो क्या करती है हमारे बोडी से ब्लड को लाकर हर्ड तक पहुंचाती है फिर आता है पेट पेट छाती के नीचे पेट होता है पेट में आमाईशे होता है जो खाय बोजन को पचा जुड होता है जो भोजन के पाचन में मदद्दार है एंजाइम् रिलीज करता है पेटटि की लंभी ट्यूप सनरचनां से जूड़ी होती है जिसे आतर कहाः जाता है जिनकी मददसे बोजन को पाचन और पोशक तत्वों में और शोशन में मदद मिलती है अंत में भोजन पाचाने के बाद गुदा के मादिम से अप्शिष्ट या सर्जन पदार्ट को बाहर कर दिया जाता है पेट के निचले हिस्से में गुर्दों की एक जोड़ी होती है मोजुद रहती है और ये शरीर का ए या जननना अंग होते हैं जो पुर्ष और मेलाओं के अलग-अलग प्रकार की होते हैं पुर्ष प्रज्न अंगों में लिंग्य वे आंड्ड कोश होते है जबकि मेला प्रेस्दों अंगों में अंडाशे गरबाशे और योनी शामिल होती है पेट जिगर और इसके उपरी हिस्से में मैला प्रजिनन अंगों में अंडाशे गरबाशे और योनी शामिल होती है प्रजिनन अंगों में लिंग पूरुष के अंदर शामिल होता है पेट और जिगर इसके उपरी हिस्से हड़ी संदशना से गिरे नहीं होते ह इससे ये भारी जटकों और चोटों से सुरक्षित नहीं है इसलिए एक CSSD के रूप में इसे किसी घायल या मरीज व्यक्ति को देखवाल करने के दोरान रोगी के पेट के उपर हिस्से चोड़ लगने से बचाने हमारा कारिय होता है एक CSSD को भी ये पता होना चाहिए कि अगर हम होस्पिटल में जा रहे हैं आ रहे हैं तो कोई पेशेंट आया है तो हमें उसे किस तरीके से डील करना है उपरी और निचले अंग एक स्थान से जो निचले अंग होते हैं हमारे को human body को एक स्थान से दूसरे स्थान में जाने में मदद करते हैं और इसके लिए ये सक्षम भी बने होते हैं हाथ भी कंदे से जुड़े होते हैं जो हमारे arms में जुड़े होते हैं और निचले वाले जो portion होता है वो अंगुलियों का निर्माण करते हैं इतना ही नहीं कि जो हमारे अंग होते हैं खाने पीने में भी हमारी मदद करते हैं और कुछ जरूरी कारे करने में भी हमारे उप्रियंग हाथ हमारी मदद करते हैं निचले अंग पेडु शेतर में पेड से जुड़े ये शरीर के पीछे से कूले के पीछे तक फेली हुए हो औधी है रीड की हड़ी मस्तिष्क का विस्तार है ये सबही अंग कैशुरी का स्थम्भ से इस्तित है ये शरीर के संचालन और गति वीदियों के लिए काफी एहम है मानश शरीर के विभिन तंत्र मानश शरीर के अंदर तंत्री का तंत्र आता है जो हमारा जिसके अंदर क्या इंक्लूड किया गया है मस्तिश्क रीड के हड़ी और तंत्री का शामिल है संचार प्रणाली इसमें दिल, धमनिया और नसे शामिल होती है मासपेशयां और कंकाल प्रणाली में हड्या मासपेशयां और संयोजी उत्तक होते हैं श्वशन प्रणाली के अंदर इसके तहट उपरी और निचले श्वशन इलाकों के होते हैं उपरी श्वास नली का नाक साइनस होते हैं नीचे स्वशन तंत्र में नली, ब्रॉंकाई और वायू कोश शामिल होते हैं प्राचन तंत्र में मूग, भोजन नली, पेट, जिगर और पिताशे, अगनाशे, बुदा वा बड़े और छोटे आंतर शामिल होते हैं मूत्र प्रणाली के अंदर गूदा, भूत्र वाहिनी और मूताशे शामिल होते हैं प्रजनन प्रणाली में योऔनंग शामिल होते हैं बुन्यादी शरीरी प्रणाली की अंतिस्तुरावी प्रणाली है इसके अंतहर्त हार्मोन तथा पत्ती रक्षा प्रणाली में शामिल होते हैं जो कि संकर्मन से शरीर की रक्षा करने में मदद करते हैं मासपेशे और कंकाल तंत्र हमारे शरीर में 600 से ज़्यादा मासपेशे और कंकाल तंत्र में मासपेशे और कंकाल आता है जो शरीर को धंचा बनाते हैं शरीर को एक मूल आकार और संरचना देने में हड्यों की भूमिका एहम होती है शरीर की संरचना भूमिका के अलावा हड्या, सिर, पैर तथा शरीर के आकार का निर्मान करती है खोपड़ी हमारे मस्तिश की रक्षा करती है और हमारे चेहरे का निर्मान करती है पाचन तंत्र हमारे भोजन को पाचाने में मदद करता है जो कहां से शुरू होता है मुख से शुरू होकर शरीर में प्रवेश करता है और उसे चबा कर निगलने में मदद करता है ये भोजन पाइप का मादेम से भोजन पेट और आतों में प्रवेश करता है यहां खादे बदार्ग एंजायमों की मदद से छोटी एकाईयों में तूटका जाता है और एंजायम भोजन को पचाने के लिए आवशक होते हैं यह एंजायम लाड़, गरंथिया, यक्रत, अगनाशे और पीताशे द्वारा उत्पादित किये जाते हैं रख्त भोजन से पोशक तत्वों को अशोशित कर लेता है और उन्हें उर्जा के पादन के लिए विविन अंगों में ले लिया जाता है या विविन अंगों तक ले जाया जाता है पोशक तत्व के अशोशित करने के बाद पचे हुए बोजन के बाद अफशिष्ट शरीर से उत्सर्जित हो जाया करता है अभ्यास प्रशने एक मुख पाजन तंत्र के प्रमुकंग है मुख ग्राशनली छोटी आंद और सभी सही उत्तर है सभी शोशन तंत्र, शोशन प्रणाली, शोशनली से और फेंफडों के बीच केंद्री गायों के रूप में शामिल होती है सांस लेने के लिए हवा को ज़ादेतर नाग के मादियम से शरीर में ले लिया जाता है और ये हवा पाइप में प्रवेश करती है इसे शोशन नली के रूप में जाना जाता है शोशन नली से हवा फेंफडों में प्रवेश करती है और हवा से ओक्सिदन फेंफडों में जाती है फेंफडो से यह रक्त की ऑक्सिदन लेकर विबिन अंगों में प्रवा करता है प्रतेक शरीर के अंगों में उर्जा रिलीज करते हैं करने के लिए ऑक्सिदन का प्रयोग होता है शांस तंत्र यह है उर्जा शरीर के विबिन कारियों के बहार लाने के लिए उर्जा का प्रयोग किया जाता है कारबन डाई ओक्साइड फेफडों में रखत द्वारा वापस आता है और फेफडों से हवा में कारबन डाई ओक्साइड को सांस द्वारा सरजित कर दिया जाता है सांस के जरिये oxygen ग्रेंड कर शरीर के लिए उर्जा प्राप्त करने तथा फेफ्लों के जरिये और carbon dioxide को सरजित करने के लिए सांस बारे के जाने के लिए पूरी प्रक्लियाओं का श्योशन प्रक्लिया के लाती है जो हमारे बोडी के अंधर पायर निकालते हैं और अक्सीजन को हमारे बोडी के अंधर लेकर ब्लड की तुरूरी बोडी में डिस्टिबिउट किया जाता है अब्यास परिशने दू शरीक की किस अंग धूरा अक्सीजन ली और कार्बन डायर निकाली जाती है मुत्र प्रणाली में गुर्दे, मुत्र मार्ग, पूत्र वाहिनी और मुताशे होते हैं शरीर के अंग के लिए पोशक तत्वों और उड़्जा के उत्पादन के लिए आक्सीजन का उपयोग करते हैं और इसके बाद अमोनिया और यूरिया के रूप में अप्शिस उत्पादों के का उत्पादन करते हैं इस अप्शिस उत्पादों को रक्त द्वारा गुर्दे तक लाया जाता है अप्शिस्ट उत्पाद घून से फिल्टर होने के बाद और मुत्र के रूप में शरीर से बाहर उसाजित होते हैं यूरिन के यूरिन में हमारे शरीर का अतिरिक पानी शामिल होता है जो हमारे मुत्र प्रणाली है यूरिनरी सिस्टम है ब sãoद Moving जो अपने बॉडी के अंदर होते हैं like कि teknole के खून को फिल्टर करने में काम करते हैं और जो व्लेड फिल्ट्रेशन के पाद जो भी अप्षिस्ट बच जाता हैं उसे बाहर निकालते हैं ब्लैडर के थूँ मूत्र प्रणाली में गुदे प्रजिनन तंत्र में यो नंगो शामिल होते हैं पुरुष और महिलाव में दो अलग अलग प्रगार के प्रजडन प्रणाली है पुरुष प्रजडन प्रणाली में अंड़कोष और पुरुष योन अंग शामिल है योन अंग जिसे लिंग कहा जाता है जो शामिल है अंड़कोष में एक तरल पधार्थ बनता है जिसे शुक्राणू कहते हैं जो निशेचन का कार्य करते हैं ये तरल पदार्थ लिंग के माध्यम से बाहर निकलता है महीला प्रजिनन परणाली प्राणडाशे गरभाशे और महीला योन अंग होता है जब अंडाश शुक्राणू अंडे के साथ संपर्ख में आते हैं जब ओवा और इसकी फ्यूज करते हैं तो क्या होता है जो निकलता है जो बच्चे के जनम और विकास में मदद करते हैं इन्हें दो वागों पर गोर कर सकते हैं हम आपके शरीर में लाखों संक्याओं में अंडे होते हैं जो एक बच्चे में तब्दिल होता है बच्चे के जनम के साथ ही आपका फुनर जनम होता है आपके शरीर के अंदर सही इस प्रजनन प्रणाली में निम्लिकित अंग होते हैं व्रशन अंड कोश अधी व्रशन शुक्राणू वाहिनी शुक्राणू पूती का प्रोस्टेट ग्रंथी और लिंग व्रशन अंडे के आकार वाला अंग है जो पूरुष के उधर भूहा के बाहर होता है पूरुष में एक जोड़ी योनी जोड़ी यानि दो व्रशन होते हैं व्रशन पूरुषों का प्रात्मिक प्रजनन अंग होता है अंत्र इस्तरावी प्रणाली बुनियादी शरीर प्रणाली जैसे अंत्र इस्तरावी प्रणा या अंते स्त्रावी प्रणाली या गृंतियों में थाईराइट, पिटीट, थाई मस आदी इंक्लूड किये गए हैं अते स्त्रावी प्रणाली एंडोक्राइन सिस्टम qya coconut है हमारे बोडी के अंदर रासाइनिक पधारतों को निकालते जिसे हम हर्मॉन्स कहते हैं प्रजनन और पाचन में मदद करते हैं अंतर इस्तावी गरंतियों से निम्न निकले हुए हार्मोन हमारे शरीर के लिए बहुत जरूरी होते हैं अब्यास प्रशन तीन अंतर इस्तावी तंति के मुख्यांग है पे पीनियल गरंति बाथ आयराइट गरंति सअधी वक्र और द सभी तो सही उत्तर है सभी रग्त परिसंच्रण दंतर परिसंच्रण दंत का अर्थ है रग्त का समस्तर शरीर में परिभ्रमन मानव के परिसंचरन तंद में रक्त नलीकाओं, बलड वैसल्स तता हरदे मुख्य रूप से कार्य करते हैं हरदे एक पेशी अंग है जिसका वजन लगबग 200 सी ग्राम होता है हरदे एक पंप की तरह काम करता है हरदे से रक्त धमनियां द्वारा शरीर के विविन अंगों भागों तक रक्त को पहुंचाया जाता है शीराओं द्वारा और वापस लाया जाता है धमनियों द्वारा इस प्रकार रक्त रदे धमनिया और शीराओं द्वारा पूरे शरीर में जीवन बढ़ लगाता ब्रह्मन करता रहता है रक्त परिसंच्रन तंत्र में और हम देख सकते हैं कि शारेदी शरीर के रक्त परिसंच्रन तंत्र में रक्त रदे और रक्त वाइनयाओं का समावीश होता है रदे की पंपिंग क्रिया द्वारा रक्त धम्याओं या धम्नीकाओं से होता हुआ संपूर्ण शरीर की कोशिकाओं में पहुंचता है तथा उनमें अक्षिजन, आहार, पानी, एव, अन्य, सभी आविशक पधार्थ पहुंचाता है और वहां से अशुद्य, रक्त, कोशिकाओं तथा शीराओं शीराओं द्वारा पूरी शरीर में पहुंचाया जाता है दम्याओं होती है और संपूर्ण शरीर की कोशिकाओं में पहुंचाती है धन्यों का गाम क्या होता है पहुंचाना और शीरा का गाम क्या होता है लाना उनमें ऑक्सिजन आहार पानी है और ये सभी आवशक पदात पहुंचाना है वहाँ से अशुद रक्त कोशिगाओं ता शीराओं से होता हुआ हरदे में वापस आ जाता है इस क्रिया को रक्त परिसंचरन कहते हैं ये तंत्र या वाई का तंत्र अंगों का वे समुचे है जो शरीर की कोशिगाओं के मद्य पोशक तत्वों का परिसंचरन तत्वों का यातायात करता है प्राणियों और परिसंच्रन तंत्र बंद परिसंच्रन तंत्र होते हैं अथार्थ रक्त कभी भी धम्नियों शीराओं कोशिगाओं के जाल से बाढ नहीं बहे सकता अभ्याज प्रश्ण चार मानव रदे में कुल कितने चैंबर पाय जाते हैं एक दो तीन चार सही उत्तर है चार सामने जिस स्ताफित होता है emulate fifteen babies अरिंसे निकलने वाली तंत्रिगाँ की घंड यह की जाती है तंत्रिका कोशिक तंत्रिका तंत्स और तंत्स आत्मक कंद्स कुर्यात्मक की इत्क इसाइड है स्वाय या स्वाच अलित तंत्रिका तंत्र मस्तिश्क ये कुछ मेरूरजू तंत्रिकाओं का बना होता है ये शरीर के सभी आंत्रिक अंगो वरक्त वहिन्यों को तंत्रिकाओं की आपूर्टी करता है तंत्री का तंत्र आंत्रिक अंगों सहीद मस्तिश्क और शरीर के बाकी हिस्सों के 20 संकेतों को प्रसारीत करता है इस तरह तंत्री का तंत्र की गति वीदी चलने, सांस लेने देखने और सोचने और बहुत कुछ करने की शमता को नियंत्रिक करती है तंत्री का तंत्र की मो लिकाई या एक तंत्री का कोशी का या उसे हम नियूरोंस बोल सकते हैं तंत्री का तंत्र शरीर के सभी अंगों को आपस में समवाद करने में मदद करता है ये शरीर के बहार और अंदर दोनों तरह के परिवर्थनों पर भी परतिकिया करता है संदेश बोजन और प्राप्त करने के लिए तंट्री का तंत्र विद्ध युत्त और आसाजvellिक दोनों साथनों का उप्यों करता है मस्तिष के निम्न तीन भाग होते हैं अग्र मस्तिष मद्य मस्तिष और पश्च मद्य मस्तिष ये तीनों समू मिलकर एक जटिल सनरशना का निर्मान करते हैं जिसे लिंबिक लोब या लिंबिक तंत्र कहते हैं मनूशängt के तंत्री का तंत्र में निम आंग होते हैं, मस्तिष मेरुरजु तंत्रीगाए और संवेधी आंग। अभ्यास प्रशन पाँच इंद में से कौन सी तंत्री का तंत्री संड्लाशनातमक एंकरियातमक एकाई है फिस्ट तंतरी का सेकिंड एक्जोंस दीसरा न्यूर्ञ्ष और फॉर माइलिन शित तो सही आंसर है न्यूर्च ज्यान इंद्री आंग संवेदी अंगों की परिभाशा संवेदी अंग है जो संवेदी तंत्री का तंत्र के आवेगा को संप्रेक्षित करके भाहरी उक्तेजनां को जवाब देते हैं मानों में पाए जाने वाले कुछ पांस सम्वेदी अंगों के नाम कुछ इस प्रकार हैं जो सेंस और्गन्स होते हैं वो होते हैं आई, नोज, इयर, तांग और इसकीन, आँख, कान, जीब, नाग, त्वचा ज्यान इंद्री अंग के अंदर इंद्री अंग विशेश अंग है जो हमारे आज-पास की दुनिया को देखने में मदद करते हैं वे हमारे जीवन का एक अभिन अंग है और ये एक मात तरीका है जो हमें परियावरण को समझने में सक्षम बनाते हैं जो हमारे इंद्री अंग लोते जो संस्य और बन से होते हैं वो हमने नेचर के बारे में जानने में हमारी मदद करती हैं इंद्रिय एक किषरार घटना जवाब में विबिन उगोग और तंत्रिगों से लिए आशयक if not data प्रदान करती है यह सुदा और पर्यावरन के साथ हमारी बाच्चित को नियंत्रित करती हैं इन पांच इंद्रियों में से respect receptors होते हैं जो सम्वेदी neurons के माध्यम से तंत्री का तंत्री के भीतर उप्युक्त स्थानों पर सूचनों का रिले करते हैं सूचना को पहुंचाते हैं रिसेप्टर्स को दो भागों में वर्गी करत किया गया है सामानी और विशेज रिसेप्टर्स पहला पूरी शरीर में मौजुद होते हैं जब भी बाद वाले कीमो रिसेप्टर्स और फोटो रिसेप्टर्स और मेकेनो रिसेप्ट क्या हो रहा है उसके बारे में हमें जानकारी देते हैं हमें आवेर कराते हैं हमारे पांच पांच इंद्री हैं जो मस्तिश्क को समेदी जानकारी प्राफ्त और विले करने में हमें मदद करते हैं ये इंद्री एक जीव का धार्णा के लिए महत्फुन जानकारी प्रदान करत करते हैं हमारे शरीर में मोजूद मेलेनीन की मात्रा के अधार पर हमें आँखों का रंग अलग-अलग होता है यह प्रकाश चव्यों को प्रदार पता लगाने में हमें मदद करते हैं और केंद्री का द्रश्टी की भावना में हमें मदद करते हैं आँख हमारी शरीर का दश् मदद करते हैं कान हमारे शरीर के श्रमण इंद्री है कान हमें सुनने में मदद करते हैं जीब हमें टेस्ट के बारे में पता लगवाती है और जो हमारे श्वेशन तंत्र हैं हवा कंपन तता पता लगाते हैं कि हमारे पास आवाज सुनने में ऻमें मदद कर रहे हैं नाफ करने में हेल्प करता है इस परश की भावनाँ से रिलेटेड होता है हमें कोई टच करता है तो हमें त्वचा के थुरू ही पता चलता है हमारे ब्रेन तक वहां तक मैसीज को पहुचाया जाता है थैंक यू आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करें